नमस्कार, जनहित इंडिया में आप सभी का स्वागत है। क्या भारत और चीन युद्ध के मुहाने पर खड़े हैं? क्या ऐसी परिस्थितियाँ बन रही हैं कि ये दोनों देश युद्ध के मैदान में उतर जाएँ? जी हाँ, भारत सरकार के उच्च अधिकारियों का कहना है कि जिस तरह की तैयारियाँ चीनी सेना और भारतीय सेना सीमा पर कर रही हैं, खासकर लद्दाख सेक्टर में, ऐसा लग रहा है कि ये तनाव कोई भी मोड़ ले सकता है। इन सभी तैयारियों के बीच भारत का कहना है कि वो शांति बनाए रखने की पहल को आगे लेकर जाना चाहता है, लेकिन अगर चीनी सेना कोई उकसावे वाली कार्रवाई करती है तो भारत मुंहतोड़ जवाब देगा। अगर सैन्य तैयारियों की बात करें तो भारत ने फिंगर फोर पर ऊँचे इलाकों में अपनी तैनाती काफ़ी मजबूत कर ली है। वहीं दक्षिणी पैंगोंग इलाके में जो ऊंचाई वाले क्षेत्र हैं, भारत वहां पर काफ़ी मजबूत स्थिति में है। अगर बात करें उत्तरी पैंगोंग की तो वहां भी फिंगर फोर तक भारत की स्थिति काफ़ी मजबूत है। भारतीय सेना ने अपनी तैनाती वाली जगह से कुछ मीटर दूरी पर कटीले तार भी बिछाए हैं और साथ ही साथ चीन को ये हिदायत दी है कि अगर चीनी सेना इन कटीले तारों को पार करती है तो ये उकसावे वाली कार्रवाई मानी जाएगी और भारत इसके खिलाफ मुंहतोड़ जवाब देगा। वहीं चीन ने तिब्बत के पठार पर अपने इलाके में 150 से ज़्यादा लड़ाकू विमानों को तैनात किया है। साथ ही साथ भारत ने भी इसी संख्या में अपने लड़ाकू विमान और जो भी सैनिक साजो सामान होते हैं उन सारी चीज़ों की व्यवस्था कर ली है। मीन्स अब ये हो सकता है कि कभी भी ये तैयारियां युद्ध का रूप ले लें। ये बात मैं नहीं कह रहा, ये भारत सरकार के उच्च अधिकारियों का कहना है। इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं, ये तस्वीरें दो दिन पहले की हैं, जिनमें चीनी सैनिक एक भाला टाइप के हथियार को लेकर खड़े हैं और साथ में इनके पास ऑटोमेटिक गन्स भी हैं, तो स्थितियां ठीक नहीं हैं। यहाँ सैन्य तैनाती की तुलना अगर की जाए तो ये नहीं कहा जा सकता कि कौन मजबूत है, क्योंकि दोनों देश यहाँ अपनी स्थिति लगभग बराबर मजबूती में बनाए हुए हैं। तो अगर कोई तनाव की स्थिति और बढ़ती है, ये विवाद और बढ़ता है, युद्ध की शक्ल लेता है, तो नुकसान दोनों देशों का होगा, किसी एक का नहीं। तो चीन को सावधानी बरतनी चाहिए। अगर भारत शांति की पहल कर रहा है तो चीन को भी इस बाबत सोचना चाहिए। वहीं अपनी पूरी तैयारियों के साथ भारतीय सेना का कहना है कि पहले तो हम छेड़ेंगे नहीं और अगर छेड़ोगे तो छोड़ेंगे नहीं।